सुप्रभात बच्चों, आज मैं क्लास थर्ड सब्जेक्ट हिंदी पाठ तेरह, page number one one hundred. इस पाठ में परोपकार की कविता है। इस कविता में कहा गया है, प्रकृति के सभी तत्व हरदम भलाई में लगे रहते हैं। इनसे हमें क्या सीख मिलती है? इन कविताओं से हमें क्या सीख मिलती है? इस कविता को पढ़ें और समझें। भाई देखो तो यह धरती जब जितना कुछ पैदा करती उसको अपने लिए न रखती, खर्च दूसरों के हित पर करती। फिर देखो पहाड़ ये सारे, जो कुछ उपजाते बेचारे, सो सब औरों को दे देते, कभी स्वार्थ का नाम न लेते। वृक्ष फूल फल हैं उपजाते, पर वे उनको कभी न खाते, उन्हें न अपने लिए बचाते, सब औरों के लिए लुटाते। नदियां जितना पानी पाती, वे भी अपने लिए न लाती, सब औरों के लिए बहाती, पर सेवा में समय बिताती। इसी तरह तुम भी हो भाई, औरों की नित करो भलाई। अगर चाहते भले कहाना, तो यह सीख भूल मत जाना। ये सारे क्या है हमारे प्रकृति के तत्व हैं। धरती, पहाड़, वृक्ष, नदियाँ, ये सब क्या है हमारे सब प्रकृति के तत्व। ये सब हमें अपने लिए कुछ नहीं रखते हैं, ये सारे चीज दूसरों के लिए ही देते हैं। बच्चे इस कविता की बारह पंक्तियां याद करके लिखें।